जय माता दी। आइए सुनते हैं शाकंभरी माता की यह कथा। माँ शाकंभरी देवी दुर्गा के अवतारों में एक हैं। दुर्गा के सभी अवतारों में से माँ रक्तदंतिका, भीमा, भ्रामरी, सताक्षी तथा शाकंभरी प्रसिद्ध हैं। नवरात्रि में इनकी कथा का पाठ अवश्य करना चाहिए। माँ शाकंभरी की पौराणिक ग्रंथों में वर्णित कथा के अनुसार एक समय जब पृथ्वी पर दुर्गम नामक दैत्य ने आतंक का माहौल पैदा किया, इस तरह करीब सौ वर्ष तक वर्षा न होने के कारण अन्न जल के अभाव में भयंकर सूखा पड़ा, जिससे लोग मर रहे थे, जीवन खत्म हो रहा था। उस दैत्य ने ब्रह्मा जी से चारों वेद चुरा लिए। तब आदिशक्ति माँ दुर्गा का रूप माँ शाकंभरी देवी अवतरित हुई, जिनके सौ नेत्र थे। उन्होंने रोना शुरू किया। रोने पर आंसू निकले और इस तरह पूरी धरती जल का प्रवाह हो गया। अंत में माँ शाकंभरी दुर्गम दैत्य का अंत कर दी। एक अन्य कथा के अनुसार शाकुंभरा यानी शाकंभरी देवी ने सौ वर्षों तक तप किया था और महीने के अंत में एक बार शाकाहारी भोजन कर तप किया था। ऐसी निर्जीव जगह जहां पर सौ वर्ष तक पानी भी नहीं था, वहां पर पेड़ पौधे उत्पन्न हो गए। यहाँ पर साधु संत माता का चमत्कार देखने के लिए आए और उन्हें शाकाहारी भोजन दिया गया। इसका तात्पर्य यह था कि माता केवल शाकाहारी भोजन का भोग ग्रहण करती हैं और इस घटना के बाद से माता का नाम शाकंभरी माता पड़ा।